लोगसभा चुनाव 2019 की मतगर्ना से प्रदेश भर के 200 स्ट्रोंग रूम में EVM रखी गई है उप मुखे चुनाव आयुक्त की ओर से हुई VC में CEO आनंद कुमान ने सुरक्षा का पूरा प्योरा दिया प्रदेश में लोगसभा चुनाव में हुई वोटिंग के बाद EVM को 33 सुरक्षा व्यवस्ता में रख दिया गया है आपको बतादे कि स्ट्रोंग रूम में अंदर CPMF यानी केंद्रिय अर्द सेन्य बल की टुकडिया है और मद्यभाग में RAC के जवान इसकी सुरक्षा में तेनाथ है वहीं बाहर स्थानिय पुलिस बल इसकी सुरक्षा में लगा हुआ है हर लोगसभाग शेतर में आठ स्ट्रोंग रूम बनाए गए है CEO आनंद कुमार ने अपनी मोनेटरिंग में जिला निर्वाचन अधिकारियों की ओर से पुक्ता सुरक्षा व्यवस्ता सुनेश्चित कर ली है और वी सी में A.C.E.O. डॉक्टर रेखा गुपता मुख्य निर्वाचन अधिकारी विनोध पारिक सहित निर्वाचन विभाग के अन्य अधिकारी मोजूद रहे